1980 से 2015 तक तकरीबन 4215 फिदायीन हमले हुए थे, जिसमें से 90% फिदायीन हमले इस्लामी कट्टरपंथी संगठनों द्वारा कराया गया था। वर्तमान में आत्मघाती हमले जो आप देखते हैं, इसकी शुरुआत ईरान ने ही की। फिदायीन हमलों का सबसे बड़ा विक्टिम इजराइल रहा, जिसे उन्नीस सौ छियानवे से 2002 तक हर दिन या हर दूसरे दिन एक फिदायीन हमला देखने को मिलता था। फिल्म बहत्तर हूरों के टीजर, बाद में उसके ट्रेलर ने बहुत सारे हंगामा मचाया। फिल्म विवादों का सामना भी कर रही है। इन सारे विवादों की जड़ क्या है, इस पे चर्चा अवश्य करेंगे, लेकिन वो हम अगले पार्ट में करेंगे। अभी इस पार्ट में हम सोचेंगे कि कई बार चर्चा हो रही है फिदायीन हमले, आत्मघाती हमले, आतंकवादी संगठन, इस्लामिक कट्टरपंथ की जब चर्चा होती है देश में तो कई सारे सवाल आपके मन में भी खड़े होते होंगे। क्या आपने कभी सोचा है कि क्या फिदायीन हमला कोई एक रिलीजियस फिनोमिना है? अगर नहीं तो फिर इसकी शुरुआत कब हुई थी और किसने इसकी शुरुआत की थी? तो ये अगर आपको जानना है कि फिदायीन हमले शुरू कब हुए या आत्मघाती हमले की शुरुआत कब हुई, इसको जानने के लिए हमें आज से अपने पास्ट में जाना पड़ेगा। तो पास्ट में जाने के लिए अगर आप तैयार हैं तो अपने कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और टाइम मशीन का बटन दबा के सीधा चलते हैं आज से फर्स्ट एडी में। फर्स्ट एडी रोम साम्राज्य। फर्स्ट एडी में रोम साम्राज्य ने अपने साम्राज्य का विस्तार फिलिस्तीन तक कर लिया था, जिसमें उसका साथ दिया था वहां के कुछ एलीट क्लास ज्यूज ने। लेकिन नॉर्मल लोगों को ये साम्राज्य पसंद नहीं आ रहा था और यहीं से शुरू होता है सत्ता और लोगों के बीच में अविश्वास का संघर्ष। ज्यूज के लोग रोम साम्राज्य के खिलाफ संघर्ष इतना बढ़ गया था कि अब वो विद्रोह का रूप लेने लगा था। और उसी विद्रोह का नतीजा हुआ कि ज्यूज समाज का ही एक संगठन जेनोसाइड ने अपने लोगों की आवाज उठाने और सरकार के खिलाफ विद्रोह करने का पूरा जिम्मा अपने ऊपर उठा लिया। लेकिन उस वक्त में रोम साम्राज्य के सैनिकों से लड़ना और उतने अत्याधुनिक हथियार इकट्ठा करना ज्यूज समुदाय के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग काम था। तो इन्होंने लड़ाई की एक नई पद्धति इन्वेंट की, जिसमें कोई एक व्यक्ति जाता और रोम के सैनिकों को मार दिया करता। मारने वाले सैनिक को यह पता था कि उसकी जान नहीं बचेगी, लेकिन वो अपने लोगों की बात सोच के खुद मारने के लिए जाता और उनको मार के अपनी जान भी दे दिया करता था। रोम साम्राज्य और ज्यूज के बीच ये संघर्ष चलता रहा और वक्त बीतते बीतते बारहवीं शताब्दी आ गई। बारहवीं शताब्दी में सीरिया में Islam के कुछ मानने वाले लोगों ने इसी पद्धति का इस्तेमाल किया, खुद के बचाव के लिए, अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए लोगों पर हमला करना शुरू किया। लेकिन पहली एडी से शुरू हुआ युद्ध पद्धति बारहवीं शताब्दी तक इतने चलन में नहीं था। इसकी चर्चा तब ज्यादा हो गई जब 19वीं शताब्दी में रूस के कुछ एनार्किस्ट संगठनों ने, जो कि लेफ्टिस्ट विचारधारा के लोग थे, उन्होंने इस पद्धति को जब एडॉप्ट किया और आत्मघाती हमले करने शुरू किए तो यहाँ से इस पद्धति को चलन मिली, जिसके बाद लोगों को समझ में आया कि ये भी आत्मघाती हमला भी एक युद्ध पद्धति हुआ करती थी। उन्नीसवीं शताब्दी में एनार्किस्ट लोग इस पद्धति के सम्राट माने जाते थे क्योंकि सबसे ज्यादा आत्मघाती हमले इन्हीं के संगठनों द्वारा किए जाते थे। लेकिन इसी दौर के बीच 1945 का वो दौर आता है जब जापान के ओकिनावा का युद्ध शुरू होता है। ओकिनावा के युद्ध में अमेरिका ने जापान के खिलाफ अपनी आर्मी और नेवी दोनों को भेज दी। ऐसे में जापान ने युद्ध की एक नई तकनीकी तैयार की और उस, और उसने 2000 कैमिजैक्स तैयार कर लिए। इन कैमिजैक्सों को जापानी जहाजों में बैठाकर उस जहाज में पर्याप्त विस्फोटक सामग्री भर के सीधे तौर पे ले जाके अमेरिकी जहाजों से टकरा दिया जाता। युद्ध की ये रणनीति देख के अमेरिकी सैनिक और अमेरिकी सरकार पूरी तरह से बौखला गए, क्योंकि इस युद्ध में अमेरिका को इतिहास का सबसे बड़ा नुकसान हुआ था। इस पूरे युद्ध में अमेरिका ने अपने 300 जहाज खो दिए, साथ में उनके 5000 सैनिकों की जान चली गई। अब तक के इतिहास में जान और माल की यह हानि अमेरिका के इतिहास की सबसे बड़ी हानि मानी जाती है। 1945 तक भी इस युद्ध पद्धति में धर्म का कोई भी इस्तेमाल नहीं किया गया था, लेकिन नियति को कुछ और ही मंजूर था। 1980 में इराक और ईरान का युद्ध शुरू होता है। अमेरिका इराक की तरफ से युद्ध करने का फैसला करता है, जिसके बाद ईरान ने इस पद्धति को एडॉप्ट कर लिया और न केवल एडॉप्ट किया बल्कि इसको कंप्लीटली मॉडिफाई कर दिया। वर्तमान में आत्मघाती हमले जो आप देखते हैं, इसकी शुरुआत ईरान ने ही की थी। 1980 में ही ईरान ने बेरूत में ही अमेरिकी एम्बेसी पर हमला करके ये साबित कर दिया कि वो आत्मघाती हमले को एक नया प्रारूप न केवल देंगे बल्कि वो इस हमले को पूरी तरह से एडॉप्ट कर चुके हैं, इस पद्धति को पूरी तरह से एडॉप्ट करके मॉडर्नाइज कर रहे हैं। जिसका ट्रायल उन्नीस सौ तिरासी में देखने को मिला जब ट्रकों में बारूद भर के आत्मघाती हमलावरों द्वारा बेरूत एयरपोर्ट पर ही अमेरिकी मरीन्स और उनके जहाजों को बुरी तरह से घायल कर दिया गया, बल्कि पूरी तरह से नेस्तनाबूद कर दिया गया। यह पहली बार था जब इस युद्ध पद्धति में धर्म का इस्तेमाल हुआ था और यहां से ही मॉडर्न आत्मघाती हमले का शुरुआत होता है और यहीं से आतंकी संगठनों ने इस युद्ध नीति को एडॉप्ट कर लिया और फिदायीन हमले के रूप में आज जो भी आप हमले देखते हैं वो यहीं से 1980 के बाद से ही शुरू हुआ। अब सवाल ये खड़ा होता है कि जब 1980 से पहले ये एक युद्ध नीति थी तो इसे फिर किसी धर्म विशेष से जोड़कर क्यों देखा जाता है? तो आपको बता दें कि 1980 से 2015 तक तकरीबन 4215 फिदायीन हमले हुए थे, जिसमें से 90% फिदायीन हमले इस्लामी कट्टरपंथी संगठनों द्वारा कराया गया था। पहला फिदायीन हमला जो अमेरिका एम्बेसी पे हुआ था, उस हमले को कराने की जिम्मेदारी ली थी इस्लामी दावा पार्टी ने। इस्लामी दावा पार्टी के बाद उन्नीस सौ तिरासी का जो हमला हुआ वो हमला कराया था हिजबुल्लाह ने। अब आपको ये बताने की जरूरत नहीं है कि हिजबुल्लाह संगठन जो था वो क्या करता था और उसका काम क्या था। इसी तरीके से 1980 से 2015 तक 4215 हमले इस्लामी कट्टरपंथियों द्वारा कराए गए। लेकिन ऐसा नहीं है ये फिदाइन हमले आज से पहले इस्लामिक कट्टरपंथियों द्वारा नहीं कराए गए। दरअसल फिदाइन शब्द की शुरुआत ही 1090 एडी में हुई थी। 1090 एडी में निजारी इस्लामी नाम के एक व्यक्ति ने इस्लामिक थ्योरी सामने रखी थी, जिसका एक संगठन हुआ करता था हरा हसीन। हरा हसीन वो संगठन था जिसके सैनिक हसीन का नशा किया करते थे और अपने हरा हसीन सैनिकों के लिए निजारी इस्लामी ने पहली बार फिदाइन शब्द का इस्तेमाल किया था। और फिर क्या था, निजारी इस्लामी के फिदाइन हमलावर सिजुल साम्राज्य पर हमला बोलने लगे और अपनी जान देकर वो सिजुल सैनिकों को मारने लगे। ये वही फिदाइन संगठन था जिसने निजामुल मुल्क की हत्या की थी। अब आप पूछेंगे ये निजामुल मुल्क कौन है, तो निजामुल मुल्क वही शख्स है जिसकी वजह से आज आप दुनिया भर में और अपने देश में मदरसों को देख रहे थे। मदरसों का कॉन्सेप्ट देने वाला यही व्यक्ति था। अब जरा सोचिए कि दो उन्नीस सौ अस्सी से दो हज़ार पंद्रह तक के बीच में इतने आत्मघातिक हमला कराने वाले किसी एक संगठन या किसी एक समुदाय से आए तो उनको फिर क्या कहा जाए। फिदाइन हमलों का सबसे बड़ा विक्टिम इजराइल रहा, जिसे उन्नीस सौ छियानवे से 2002 तक हर दिन या हर दूसरे दिन एक फिदाइन हमला देखने को मिलता था। हमास ने इजराइल के लोगों की जिंदगी को आजाब बना दिया था, नर्क से बदतर बना दिया था। लेकिन 2002 के बाद सरकार सख्त हुई तो उसने इस तरह के हमलों को पूरी तरीके से रोक। अब सवाल ये खड़ा होता है कि वर्तमान में जो फिदाइन हमले होते हैं, आखिर ऐसा क्या बताया जाता है या फिर क्या पढ़ाया जाता है उन हमलावरों को कि वो अपनी जान देने से भी पीछे नहीं हटते। तो इस वीडियो के अगले पार्ट में हम इस पे चर्चा करेंगे किस तरीके से आतंकवादी संगठन या टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन लोगों का ब्रेन वॉश करते हैं और कौन सी थियरी उनके दिमाग में पूरी तरीके से भर देते हैं कि वो फिदाइन हमलावर बन जाते हैं। अगर आप इस पूरे वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि इस वीडियो का अगला पार्ट जब आए तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।